हेलो फ्रेंड्स, आज हम बनाएँगे Cup Cake बिना अंडा के, वो भी कढ़ाई में। जो कप हम रेगुलर चाय पीते हैं उसी कप में बनाएँगे। आप लोग सोचेंगे कप टूट जाएगा, बिल्कुल नहीं टूटेगा, क्योंकि इसे हम बहुत ही कम हीट में बेक करेंगे। तो आइए देखते हैं कैसे बनाता है। मैंने इसके लिए हाफ कप मैदा लिया, 75 ग्राम, powder sugar 1/4 cup, dark chocolate 1 tablespoon. ये चॉकलेट को मैंने थोड़ा दूध से इसे गर्म करके इसे मेल्ट कर लिया। 1/4 कप रिफाइंड ऑयल, एक tablespoon vanilla essence, 1/4 teaspoon baking soda, 1/4 teaspoon baking powder. आप इसे मिल्क डाल के मिक्स करेंगे और जितना ज़रूरत है उतना हम दूध डाल के इसे एक स्मूथ बैटर बनाएँगे। देखिए इस तरह लिक्विड रखना है। अभी मिक्स हो गया। अब हम इसे कप में ट्रांसफ़र करेंगे। मैंने 2 कप लिया। इसे कप से हमें केक बनाना है तो इसे हम तेल से अच्छे से ब्रश कर लेंगे और ब्रश करने के बाद ये बैटर हम इसे डाल देंगे। कप में ऑयल से ब्रश कर लिया। अब हमें इसे पेस्ट डालना है। और थोड़ा सा ड्राई फ्रूट काट के इसका ऊपर डाल देंगे। ये खाने में भी बहुत अच्छा लगेगा। आपके पसंदीदा कोई भी ड्राई फ्रूट इसमें डाल सकते हो। मैंने एक कढ़ाई को पहले से गर्म करके रखा था। आप इसे कप इसमें डालकर 20 मिनट ढककर हमें स्लो फ्लेम में बेक करना है। 20 मिनट हो गया, आप ढक्कन खोल के देख लेते हैं। देखिए कप एकदम भर गया फूल के। आप इसमें एक टूथपिक डाल के चेक करते हैं बेक हुआ कि नहीं हुआ। देखिए टूथपिक क्लीन आ गया, इसका मतलब ये केक प्रॉपरली बेक हो गया। केक ठंडा हो गया। अब इसका ऊपर थोड़ा सा ड्राई फ्रूट डाल के गार्निश कर लेता है ताकि देखने में बहुत अच्छा लगे। ये हो गया हमारी Cup Cake. ये बहुत ही स्पॉन्जी हुआ। हमने आधा कप बैटर डाला था, देखिए पूरा कप भर गया। और ये बिना अंडा के भी इतना अच्छा केक बन सकता है। हमारी ये रेसिपी अच्छा लगे तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब कीजिए। फिर मिलेंगे और एक नए रेसिपी के साथ। Take care, bye.